नमस्कार बहुत स्वागत है आपका पंचांग के अनुसार पौस माह के कृष्ण पौस की अमवस्या का प्रारंब 22 दिसंबर गुरुवार के साम 7 बच कर 13 मिनट पर होगा और 23 दिसंबर सुक्रवार की साम 3 बच कर 46 मिनट तक अमवस्या तिथी रहेगी उदिया तिथी के अनुसार पौस माह की अमवस्या 23 दिसंबर को है तो 23 दिसंबर को ही अमवस्या तिथी मनाई जाएगी तो इस बार चुकि सुबह 7 बच कर 11 मिनट से सुबह 11 बच कर 3 मिनट तक असनान दान का सुमूर्थ है तो सुर्योदे से आपसनान करदान कर सकते हैं सुबह 7 बच कर 28 तक चर और सुबह 8 बच कर 28 मिनट से सुबह 9 बच कर 45 मिनट तक लाव उननती और सुबह 9 बच कर 45 मिनट से सुबह 11 बच कर 3 मिनट तक अम्रित सरवोत्तम मुहर्थ रहेगा इस बार पॉस अमवस्या के दिन गंड और ब्रधी योग भी बन रहा है तो सुबह से लेकर दोपार एक बचकर ब्यालिस मिनट तक गंड योग है इसके बाद ब्रधी योग लग जाएगा पंचांके अनुसार पॉस माह के अमवस्या के दिन सी ववास भी है तो इस दिन सीववास माता गौरी के साथ दोपहर तीन बचकर च्छालिस मड़ तक है तो आप इस दिन रुद्धा पिसे भी करवा सकते है मौस्या के दिन अगर लक्षमी पूजन किया जाए तो लक्षमी स्थिर हो जाती है चले जानते हैं जिन कुट्टे को क्या खिलाएं कि मुस्किले कम हो जाए पितरी दोस समाप्त हो जाए तो सुबह जल्दी उठकर असनान करें पवित्र नदी या सरोवर में असनान का ज्यादा महत्व है आप घर में नहाते हैं तो नहाने के पानी में गंगा जल डाल कर नहाए इसके बाद अपने घर के मंदिर में एक दीपक जलाएं भगवान सुरी को अर्द दें फिर पितर देवों के निमित जल में एक चुटकी काला तिल डाल कर उनको अर्द दें आप चाहें तो पीपल के पेड में एक लोटा जल में काला तिल थोरी सी मीठी वस्तू डाल कर भी अरपित कर सकते हैं संबब हो तो आप उपवास रखें पितर समंदी कारे जरूर कीजे और पितरों के निमित तरपंदान भी कीजे चुकि इस पावन दिन में भगवान स्री हर तो जादा है इसलिए पितर समंदी कारियों को करने से पितर देवों का आसिरवाद मिलता है और दान करने से कई हजार गुना जादा फल की प्राप्ति होती है तो दान में आप जैसे गाई को कुछ खिला दें गरी बैक्तियों में दान कर दें लेकिन काले कुत्ते को क्या ख दान है सुरी देव को अर्द्द देने से सभी ग्रोफ दोस्त से मुक्ति मिलती हैिש मिलती और सुरीद देव का आसिरवाद अपने भक्त्तों पर हमेशा बना रहता है कि संगम नधी के तरफ़ रफ़ देवी देपता का वास होता है अगर कुंडली में पित्री दोस हो अगर आपको लगता है आप तरक्की नहीं कर पा रहे हैं संतान की प्राप्ती नहीं हो पा रही बंस्विर्दी नहीं हो रही आपका नौकरी रोजगार नहीं चल रहा आपके जीवन मुस्किलें जादा है कुट्टे को तो आपके किस्मत चमक सकते हैं अगर संतान का सुख नहीं मिल रहा तो कहा जाता है काला कुट्टा आज के दिन लेया कर पाले तो संतान का सुख मिलता है संतान का स्वास्त अच्छा रहता है लेकिन अगर करजों से परेशान है तो साम के वक्त आप काले पर काला तिल गुड रखकर अपने उपर से तीन वार उल्टा वार कर आप खिला दें तो ऐसा करने से आपकी विप्दा टल जाएगी, कर्जी की संकट दूर होगी और प्रेद बाधा के संकट भी समाप्त हो जाएंगे जो कि इस बार का अमवस्या बहुत खास है इसलिए सिपजी को एक कटोरी में, किसी भी कटोरी आप मिट्टी का बरतल ले ले उसमें थोरा सा दूर और काला तिल आप भोग लगाएं याद रखिए अरपित नहीं करना, भोग लगाना है कुछ समय बाद वहाँ पर आप नमस्यवाय का नवरत जब करें कुछ दे फिर इस दूर में जो आपने कटोरी में दूर डाल कर रखा है और उसमें काला तिल उसको उठाईए आपकी मर्ची है जितनी भी संख्या में आप दूर या तल तिल लेना चाहते हैं उठाकर अगर आपके घर के आसपास पीपल का पेड़ है तो वहां पर तने में रखाएं कोई भी जीवा कर खालेगा अगर नहीं है तो आप कहीं भी मिट्टी के पात्र को आप संभाल कर रख दे जहां कुता हो आसपास अगर कुटा खाले तो आपके जीवन की मुस्किले परिसानिया समाप्त हो जाएगी आप चाहें तो इस दूद जो आपने तिल मिलाकर रखा है थोड़ी से मीठी बस्तू भी डाल सकते हैं आप गुड की डली या चीनी भी डाल सकते हैं अगर नहीं है तो कोई बात नहीं उसी दूद को आप खिला दें राहु केतु सनी महराज की जो भी बुरी चाल होगी वो सांथ हो जाएगा और इस जो कुत्ते ने इसको दूद को पी लिया तो आपकी बलाएं टल जाएगी मुस्किले समाप्त हो जाएगी भगवान काल भैरब की सवारी कुत्ता है इसलिए आप कुत्ते को परसन कर भगवान भैरब को भी परसन कर सकते हैं यदि आपके घर के आसपास कोई कुत्ता रहता है वो घुमता हो आपको दरवाजे तक आपको दीख जाए तो कभी भी उसे भुके न जाने दे कुछ न कुछ खाने को जरूर दे वैसे देखिए इस दिन कुट्टे को खास बस्तू खिलाने से जीवन के कस्ट मिटते हैं तो धर्ती पर मौजूद किसी भी प्राणी के प्रती अगर आपके मन में दया भाव है ना तो वो पुन्य का ही फल देने वाला है यदि आप किसी भुके प्राणी को भोजन कराते हैं पानी देते हैं तो उसके कई बेनी फिट हैं लेकिन क्या आपको पता है जो कुट्टा है जो गाय है बैल है ये सबी हम मनुस्य पर आस्रीत हैं हम उन्हें खाने देंगे खास कर कुट्टे को तभी वो खा पाएंगे क्य कुट्टे को सिर्फ रोटी खिलाने से आपकी जीवन की बहुत सारी समस्याइं समाप्त हो जाती है जब भी घर में खाना बनता है तो पहली रोटी गाय के लिए और आखरी रोटी कुट्टे के लिए रख लेनी चाहिए क्योंकि कुट्टे को रोटी खिला कर सत्रूं से मु पतार कर खिला दें अगर काला कुत्ता ना मिले तो किसी भी कुत्ते को खिला सकते हैं कुत्ते को रोटी खिलाने से आपके घर में होने वाली जो कलह कलेस है जो असानती है वो दूर होती है खुशिया लोटाती है क्योंकि माना जाता है कि कुत्ते को रोटी खिलाने से करियर मे आने वाली बाधाएं भी दूर होती है आपको एक छोटा सा काम करना चाहिए अगर आपका रोजी रोजगार में बहुत परेशानी है आपका जैसे नौकरी है बैपार है अच्छे से चलता नहीं तब एक छोटा काम करें देखिए रोटी में आपने जहां पर रोटी बना कर र देखिए दो रोटी छोड़ते नीचे से तीसरा रोटी ले लें अब कटोरी में एक तेल ले-सर्सों का तेल ठोड़ा सा एक चमचले इसमें अपनी इं-डेक्स फिंगन और मध्यमा उंगली यानि की मिडल फिंगर और इंडेक्स फिंगर जो होता है दोनों को डाले उस ते तो आपके करियर में आने वाली बाधाय दूर हो जाएगी आपके पित्री अगर नाराज है तो आप कुत्ते को जब रोटी खिलाईएगा तो रोटी पर गुड़ या चीनी डाल कर खिलाईए मीठी रोटी बना कर भी खिला सकते हैं आप आटे की लोजी बना ले उसमें चीनी भर कर और फिर उसको बना कर खिलाएगा कुट्टे को देखना ही पुन्य फलों में को बढ़ा देता है और कुट्टे को देखने मादर से ही आपके सभी रुके कारे पूरे होने लगते हैं और अगर इस दिन कुट्टे को रोटी पर घी लगा कर खिलाते हैं याद रखिए घी जादा नहीं लगाना एक बुन्द आगे पीछे हलका सा टच कर दें स्वेम सनिदे महराज आपकी हर कदम पर सहायता करते हैं चाहे नौकरी रोजगार हो या किसी भी तरह का मुस्किले हो और आपके जीवन में खुसियां भर देते हैं लेकिन अगर आप सरसों का तेल लगा कर कुटे को खिला देते हैं तो ज़्यादा आपको याद रखिए घी तेल नहीं खिलाना है नहीं तो कुटे के जो बाल है नुवर जड़ जाएंगे सनी दे महराज बहुत प्रसंद हो दे चुकि कुटा काल भैरफ की सवारी है इसलिए उनको रोटी खिलाने से बड़ी से बड़ी विपत्तियां टर जाती है यहां तक कि काल सर्प दोस भी समाप्त हो जाता है तो काला कुटा अगर आप घर में पालते हैं तो सनी केतू की सु समाप्त हो जाता है कारे छेतर में लगातार सफलता मिलने लगती है तो आज यह प्रियोग जरूर करें अपनी मनो कामना के अनुसार विसेश चीजें खिलाएं फिलाल भी दालेंगे धन्यवाद